Hello everyone and welcome back to the channel. तो आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम बात करने वाले हैं mercedesbenz के फ्यूल सेल सेफ्टी सिस्टम के बारे में। अब हमें पता है कि मर्सिडीज जो है एक बहुत बड़ा नाम है इंडस्ट्रीज के अंदर और ये लोग जो है फ्यूल सेल के ऊपर बहुत तेजी से काम कर रहे हैं। अगर मैं बात करूँ उनके फ्यूल सेल के बारे में तो बहुत पॉपुलर व्हीकल है हमारे जी एल सी एफ। तो यहाँ पे जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम इसके सेफ्टी सिस्टम को समझें, क्योंकि इस व्हीकल को जो है हाइड्रोजन व्हीकल के अंदर या फिर फ्यूल सेल व्हीकल के अंदर सबसे सेफेस्ट कार माना गया है। और मर्सिडीज का जो सिस्टम है वो ऐसा सिस्टम है कि वो अपने जो उनकी ऑनगोइंग व्हीकल्स हैं उस सिस्टम के अंदर थोड़े बहुत ट्यूक एंड चेंजेस करके जो है अपने हाइड्रोजन व्हीकल्स को वो कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इससे जो है उनकी सेफ्टी पे क्या असर पड़ रहा है, उनके उससे जो है उन्होंने सेफ्टी को कैसे मेंटेन किया, वो सब चीज़ें जो है आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले उनकी जो व्हीकल आती है वो G L, G L C F cell के नाम से आती है। अब इसके अगर मैं बात करूँ कंपोनेंट के प्लेसमेंट के बारे में तो यहाँ पे जो है आपको ये फ्रंट एंड है, ठीक है, और ये जो है हमारा रियर एंड है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका हाइड्रोजन टैंक एक यहाँ पे है, एक ये रहा। उसके बाद जो है हमारे फ्यूल सेल ड्राइव सिस्टम है, यहाँ पे पूरा फ्यूल सेल ड्राइव है, लिथियम आयन की बैटरी लगी हुई है, ऑन बोर्ड चार्जर्स लगे हुए हैं, एच टू फ्यूलिंग नोजल लगी हुई है एंड चार्जिंग सॉकेट लगे हुए हैं। तो ये जो है हमारा एक हाइब्रिड काइंड ऑफ सिस्टम है जिसके अंदर आपके हम बैटरीज को भी जो है इस्तेमाल कर रहे हैं अलग से चार्ज करने के लिए, प्लस जो है हमारा फ्यूल सेल जो है वो यूज़ कर रहे हैं। तो इसके अंदर जो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये समझनी है कि इनकी सेफ्टी किस तरीके से ये मेंटेन कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में वही डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं गाइडलाइंस के बारे में तो सेफ्टी गाइडलाइंस जो है हमें गैसेस के ऊपर जो है हमारे एलपीजी पे है, सीएनजी पे है, and according to Heinz report जो आती है हमारी known for specific accident analysis, उसमें से जो है 11 मिलियन सीएनजी व्हीकल उस and 100 200 vehicles of hydrogen were included in 100 failures of CNG and non serious failure they were reported. तो ज़्यादा जो है हमें हाइड्रोजन व्हीकल्स के ऊपर अभी नंबर्स भी बहुत छोटे हैं, तो वहाँ पे जो है हमारे हाइड्रोजन व्हीकल या सीएनजी व्हीकल्स हों तो वहाँ पे जो है अभी नंबर्स बहुत ऊपर नीचे हैं। तो हाइड्रो सीएनजी अगर ज़्यादा है तो वहाँ पे जो है हमारे कैजुअलिटीज़ अगर मैं बात करूँ और फेलियर्स की अगर मैं बात करूँ तो इतने ज़्यादा नहीं है। लेकिन अगर मैं हाइड्रोजन व्हीकल्स की बात करूँ तो 100 से 200 ही गाड़ियाँ हैं, लेकिन उसमें भी जो है उसमें से अगर मैं बात करूँ तो हंड्रेड्स फेलियर्स ऑफ सीएनजी हैं ऑन अ सीरियस लेवल। लेकिन गैस टैंक की अगर मैं बात करते हैं, फेलियर्स की यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं, सबसे पहले हम वो बात कर लेते हैं। तो गैस टैंक जो है एक ऐसी चीज़ है, अगर इसका अगर हम हल्की सी भी फेलियर आए तो बर्स्टिंग के चांसेस ज़्यादा हैं। हाइड्रोजन व्हीकल के अंदर जो है आपने सबसे बड़ा डिसएडवांटेज जो सुना होगा वो यही सुना होगा कि यहाँ पे जो है बर्स्ट होने के जो चांसेस होते हैं वो इतने ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं कि आपको जो है बहुत क्रिटिकल सिचुएशंस क्रिएट हो जाती हैं। तो इन सब चीज़ों को हमें ध्यान रखना है। तो सीएनजी जो है हमारी वो 11 मिलियन सीएनजी व्हीकल्स हैं ऑन रोड।
And 100 to 200 vehicles हैं of hydrogens were included in 100 failures of CNG and on उसके बाद जो है सीरियस फेलियर्स वर रिपोर्टेड। तो 100 ही जो है इनमें से ऐसी हैं कि जिसके अंदर हमें फेलियर्स रिपोर्ट देखने को मिली। लेकिन हाइड्रोजन व्हीकल के अंदर जो है हमें सेफ्टी का थोड़ा थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखने की इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे जो है क्रिटिकल सिचुएशंस है, कंपोनेंट्स बहुत हाई लेवल के हैं, लोगों को आदत हो चुकी है सीएनजी के ऊपर काम करने की, तो उनको पता है कि आफ्टर मार्केट में भी किस तरीके से रिप्लेसमेंट करनी है, किस तरीके से क्या होता है। लेकिन तब भी हमारी बहुत सारी लापरवाही है सीएनजी व्हीकल्स के अंदर। अगर इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो बहुत ज़्यादा ऐसे सिचुएशंस क्रिएट हो जाती हैं जहाँ पे आपको व्हीकल के अंदर सिचुएशंस के अंदर हाइड्रोजन टैंक फटते हुए दिखेंगे, सीएनजी गाड़ियों के अंदर आग लगती हुई दिखाई देगी, क्योंकि वहाँ पे वो लोग जो है ध्यान नहीं देते, उनके टैंक्स इतने अच्छी क्वालिटी के नहीं है। लेकिन हाइड्रोजन के अंदर ऐसा है कि अगर आप हल्की सी भी लीकेज हुई तो आप सीधा ऊपर, क्योंकि यह बर्स्टिंग के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि प्रेशर जो है यहाँ पे 700 बार्स का रहता है। अगर जितनी छोटी आपकी व्हीकल है उतना ज़्यादा प्रेशर है, और जितनी बड़ी आपकी व्हीकल है उतना कम प्रेशर इसके अंदर रहेगा। तो क्रैश सेफ्टी अगर मैं बात करूँ फॉर गैसियस सिस्टम तो है in event of crashes pyrotechnic short circuited the device on the fuel cell activate activates. तो इसके अंदर क्या होता है कि आपके जो पायरोटेक्निक सिस्टम्स है वो जो है इस पूरे सिस्टम को डिस्कनेक्ट कर देते हैं। इस डिस्कनेक्शन से क्या होता है कि आपके जो लेफ्ट हैंड या फिर पॉजिटिव और नेगेटिव जो है इसके अंदर सिस्टम्स, उनको जो है हम डिस्कनेक्ट करने के बाद यूज नहीं कर पाते या फिर वो एक दूसरे से कम्युनिकेट नहीं कर पाते, ताकि आगे की तरफ जो है किसी भी तरीके का जो है हमारा केमिकल रिएक्शन हो, उस केमिकल रिएक्शन से जो है अगर कोई चांसेस हैं बर्स्टिंग के तो वहाँ पे जो है वो प्लेस हो, क्योंकि यहाँ पे जो हम इसको टोटली डिस्कनेक्ट कर देते हैं पायरोटेक्निक को, लेफ्ट स्टैक को और पॉजिटिव स्टैक्स को, मतलब पॉजिटिव स्टैक्स को और नेगेटिव स्टैक को जो है डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। तो if under a real life condition accident happen then only 8 litre standard hydrogen will be leaked. तो 8 लीटर ही जो है स्टैंडर्ड हाइड्रोजन जो है उसके अंदर लीक होगा। और इसके अंदर जो है मैं आपको बता दूं कि मान लीजिए आपका जो है ये लीकेज हो रहा है, तो यहाँ पे जो है एक छोटा सा जो है हमारा स्पार्क प्लग टाइप का लगा हुआ है जो इसको बहुत इनिशियल फेज में ही जो है इसको बर्न कर देगा, क्योंकि अगर ये बहुत तेजी से आगे गया और बहुत बड़ा क्लाउड फॉर्म हो गया और उस क्लाउड फॉर्मेशन के अंदर आग लगी तो हो सकता है बर्स्टिंग के चांसेस हो। लेकिन अगर मान लीजिए आपका टैंक है और इसके ऊपर जो है फट गया तो यहाँ पे जो है उसको स्पार्क प्लग जो है उसको जल्दी जल्दी ट्रिगर करके इसको जो है वो यहीं पे बर्न कर देगा। इससे जो है वो 8 लीटर की जो हम क्वांटिटी की बात कर रहे हैं वो सिर्फ उतना ही निकल पाएगा, बाकी चीज़ों को जो है हम कॉम्पैक्ट सिचुएशंस के अंदर जो हम यूटिलाइज करके इसको जो है बर्न करके जो है यूज कर सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया इग्निशन सिस्टम के बारे में, there is an ignition system installed which will give a spark at various point of the to the hydrogen. तो यहाँ पे जो ये हाइड्रोजन का सिस्टम है इसके अंदर जो हमने स्पार्क प्लग्स लगाए हुए हैं तो वो जो है हल्के हल्के से जो स्पार्क्स हैं जहाँ भी छोटे छोटे क्लाउड बबल्स फॉर्म हो रहे हैं उनको जल्दी से जल्दी बर्न कर देगा, ताकि कोई बड़े क्लाउड को हम बर्न ना करें, क्योंकि बड़े प्रेशर को अगर हम बर्न करेंगे या बड़े क्लाउड को बर्न करेंगे तो चांसेस हैं कि वहाँ पे जो है हमारे आग लगने के और बर्स्टिंग के जो चांसेस हैं, क्योंकि एक बार किसी बड़े क्लाउड में आग लगी तो वहाँ से जो है आग नीचे की तरफ ट्रैवल करेगी और हो सकता है कोई कंटेनर को ये फाड़ दे। तो इन सब चीज़ों को जो है हमें बचाने के लिए हमने बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल किया। सबसे पहला हमारा डिस्कनेक्शन पायरोटेक्निक जो हमारे एयर बैग्स के अंदर भी होता है उसको इग्नाइट करने के लिए, तो यहाँ पे जो है वो सिस्टम को लेफ्ट स्टैक को राइट स्टैक को जो है या पॉजिटिव नेगेटिव स्टैक्स को जो है वो अलग कर देगा।
अंडर रियल लाइफ जो है वो सिर्फ 8 लीटर का ही लीकेज होगा। उस 8 लीटर के अंदर भी जो है हमने स्पार्क प्लग लगा दिया ताकि आपके सिस्टम को जो है हम ओवर प्रोटेक्ट कर सकें। सेफ्टी रिक्वायरमेंट्स क्या है? सबसे पहला तो आता है हमारा स्ट्रक्चर सेफ्टी। फ्यूल सेल की अगर मैं बात करूँ, सीएनजी की बात करूँ, हाइब्रिड व्हीकल्स की बात करूँ या हाई वोल्टेज व्हीकल बैटरीज की बात करूँ, तो इन सब के अंदर जो है हमारा डीएसेलरेशन जो है under collision, influence of deceleration characteristics under collision जो है बहुत अलग होता है हमारे नॉर्मल व्हीकल से, but we need better safety against heavy weight and rigid vehicle. मान लीजिए आप किसी ट्रक के अंदर टकरा जाते हैं तो वहाँ पे जो है आपकी सेफ्टी किस तरीके से रहेगी, लेकिन उस सब चीज़ों को जो है मर्सिडीज ने यहाँ पे बहुत अच्छे से ध्यान रखा हुआ है, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इलेक्ट्रिकल सेफ्टी हमें मिलनी चाहिए। किसी भी चीज़ में अगर 60 वोल्ट से ऊपर है, अगर वो एसी करंट है तो हमें उसके अंदर प्रोटेक्शन चाहिए अगेंस्ट शॉक, क्योंकि अगर आपने उन सब चीज़ों कुछ हुआ तो आप देखेंगे कि आने वाले जितनी भी हाइब्रिड व्हीकल्स हैं, इसलिए जो है कोई भी लोकल गैरेज के मैकेनिक्स या उसको जो है सही नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि उनके पास उस तरीके की सेफ्टी सिस्टम्स नहीं। अगर वो सेफ्टी नॉर्म्स को फॉलो करते हैं, आप उनसे यूज़, आप उनसे सर्विस कराइए अपनी व्हीकल, उनसे जो है अपनी हाई वोल्टेज बैटरीज भी सही करवाइए, लेकिन अगर वो सेफ्टी को फॉलो नहीं करते हैं तो अपनी गाड़ी को वहाँ लेके मत जाइए। आपके लिए भी डेंजर सिचुएशन है, उस बंदे के लिए भी डेंजर सिचुएशन है। अगर कहीं से भी करंट लीक हो रहा है तो डायरेक्टली जो है वो शॉक लग सकता है उस बंदे को, और 60 वोल्ट्स का जो एसी करंट होता है वो एक बार उसने पकड़ा तो वो उसको छोड़ेगा नहीं। चांसेस ऑफ फेलियर्स या चांसेस ऑफ रिस्क जो है वो बहुत बड़ा है इसके अंदर। तो currently we have U N E C E R hundred for instance driving scenarios and U N E C R ninety four and ninety five and F M V S S S three hundred and five stimulate requirement of post crash behaviours. तो पोस्ट क्रैश बिहेवियर्स के अंदर किस तरीके से सारे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट डिस्कनेक्ट होंगे, किस तरीके से काम करने चाहिए, इन सब चीज़ों के ऊपर जो है पूरे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। ट्रैक्शन बैटरी जो है हमारी, जिसको हम बोलते हैं need safety against the punctures and short circuit. Lithium ion के अंदर भी जो है हमारे बहुत सारे इश्यूज आए थे जब नया नया मार्केट के अंदर आए थे कि लोगों ने वहम क्रिएट कर दिया था, लोगों के अंदर माइंडसेट आ गया था कि अगर लिथियम आयन हल्का सा भी लीक हुआ या फिर उसके अंदर पंचर हुई तो वो भी जो है फट सकते हैं। तो उसके अगेंस्ट जो है बहुत सारे हमारे डेवलपमेंट हुए, बहुत सारी चीज़ों को लेके आया गया। तो वहाँ पे पता चला कि सबसे सेफेस्ट गाड़ी जो है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल है। अगर इन टर्म्स ऑफ मैं बात करूँ स्ट्रक्चर सेफ्टी, तो वहाँ पे जो है अगर कहीं से भी पंचर होता है आपके लिथियम के अंदर भी, तो वहाँ से ब्लास्ट होने के चांसेस है। तो वहाँ पे मटीरियल के ऊपर हमें काम करने की ज़रूरत है। टेस्ला ने इसके ऊपर बहुत अच्छे से काम किया और बहुत अच्छे से इसको जो है मार्केट के अंदर सेफेस्ट व्हीकल की तरह मार्केट किया जा रहा है। देख सकते हैं ऐसा नहीं है कि हमारे पास जो व्हीकल्स हैं उनको हम सेफ नहीं कर सकते, लेकिन उसके ऊपर हमारा वर्क कितना आर एन डी लगता है, कितना टाइम लगता है, उन सब चीज़ों के ऊपर हमें डिस्कस करने की ज़रूरत है। तो उसी चीज़ों के बारे में जो है मर्सिडीज़ ने एक टेक्निकल पेपर रिव्यू किया था या फिर उन्होंने लिखा है जो उनके पूरे सिस्टम के बारे में, वो जो है आज इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं। Gas tank, leakage, burst, ignition risk to be assessed, तो ये सारी जो है बेसिकली हमारे टेक्निकल या फिर सेफ्टी रिक्वायरमेंट्स है।
अब गाइडलाइंस क्या कहती हैं for the fuel cell vehicles. तो regulation for fuel cell vehicles जो है वो हमारे इन तीन या चार सिस्टम्स के अंदर आते हैं। अलग अलग कंट्रीज़ के ये हैं, यूरोपियन कंट्रीज़ के अलग हैं, आईएसओ स्टैंडर्ड्स अलग हैं, यूएस के अलग हैं। उसके बाद जो है हमारे जर्मनी से अगर मैं बात करूँ या फिर मैं बात करूँ चाइना की, वहाँ पे जो है अलग नॉर्म्स को इस्तेमाल किया जाता है। तो हर जगह पे जो है अलग अलग सिस्टम है। तो heat triggered pressure reduction mechanism and check valves which prevent back flow into the filling line. इसका मतलब ये है कि जो आपकी फिलिंग लाइन है, मान लीजिए वहाँ पे जो है अगर ये आपके टैंक्स हैं, अगर बर्स्ट होता है तो यहाँ पे जो है हमारे चेक वाल्व्स लगे हुए हैं, इस चेक वाल्व्स जो है इसको रिवर्स फ्लो नहीं होने देंगे, कभी भी जो है ये वापस आपके बाहर की तरफ निकलने नहीं देगा। तो यहाँ पे जो है रिवर्स फ्लो नहीं है, सिर्फ एक ही तरफ है, क्योंकि एक तो प्रेशर बहुत ज़्यादा है, अगर ये निकले यहाँ से तो प्रेशर बहुत तेजी से निकलेगा और चांसेस ऑफ जो है इग्निशन के वो भी जो है हमारे बढ़ जाते हैं। उसके बाद शट ऑफ वॉल्व लगाया है under force failure of the fuel cell system, system does not work. तो शट ऑफ वॉल्व जो है वो उसको बंद कर देंगे पूरे पूरे सिस्टम को। Hydrogen and overflow valves which prevent undesired release of H two. उसके बाद जो है हमारे components pipe and cable must be firmly attached और support to the minimize damage, leak and operating fault. ये सारी चीज़ें जो है हमने बात करी कि हाइड्रोजन नहीं लीक होना चाहिए, कंपोनेंट्स अच्छे से टाइट होने चाहिए, इनकी प्लेसमेंट अच्छी होनी चाहिए, आग नहीं लगनी चाहिए, टूटना नहीं चाहिए, बेंड नहीं होना चाहिए, शट ऑफ वॉल्व होना चाहिए ताकि सिस्टम को ये बंद कर सके, और high heat triggering pressure switch या प्रेशर रिडक्शन स्विच जो है इसके अंदर लगा होना चाहिए ताकि जब हीट इंक्रीज हो तो ये जो है अपोजिट साइड ट्रैवल ना करने लगे। लेकिन अब यहाँ पे हम बात करेंगे हाइड्रोजन टैंक्स की सेफ्टी के बारे में, उनके प्लेसमेंट के बारे में और मर्सिडीज को किस तरीके से लेके आ रहा है उसके बारे में। तो हाइड्रोजन टैंक की जो प्लेसमेंट है वो कुछ इस तरीके से की गई है कि वहाँ से अगर हम कोई भी टेस्ट करें या कोई भी इंपैक्ट हो तो वहाँ पे सबसे मिनिमम इंपैक्ट होना चाहिए, क्रम्पल जोन बहुत ज़्यादा होना चाहिए ताकि जितनी भी फोर्सेज हैं वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, वो हाइड्रोजन टैंक तक ना पहुंचे। The container of an hydrogen tank must be installed in a position that lies behind a vehicle's plane vertically in relation to the vehicle center line with defined distance in front and vehicle rear bounded. तो इस तरीके से प्लेस किया जाए कि वो ना रियर से ज़्यादा पास हो ना पीछे से ज़्यादा पास हो, बिल्कुल व्हीकल के व्हीकल के जो है वो सेंटर लाइन में होना चाहिए ताकि हमारे जितनी भी डिस्ट्रीब्यूशन है, जो भी व्हीकल है उसके ऊपर जो है कोई एडवर्स इफेक्ट ना पड़े, उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी मेंटेन रहेगा साथ ही साथ। उसके बाद जो है हमारे अच्छे सेफ्टी फीचर्स भी जो है हमें देखने को मिलेंगे। The portion should be located between the two vertical plane of the vehicle center line inward from the vehicle and nearest to the outer boundary. तो किस तरीके से दिखेंगे वो हम आने वाली उस पिक्चर्स के अंदर बात करेंगे कि कहाँ पे हमें इसको जो है बेसिकली प्लेस करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर जो है हमारे इसके अंदर जो है बेसिकली हमारे तीन तरीके के टेस्ट हैं, साइड पोल भी है, बर्स्ट भी है और हमारा जो है अंडर ट्रक सिचुएशन किस तरीके से तीनों काम करेंगे वो हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर। तो व्हीकल की रिक्वायरमेंट क्या है under the crash conditions. So volumetric flow rate of the hydrogen leak must not exceed the mean value of 118 standard liter per minute. Standard liter measures unit for the volume at the atmospheric pressure. तो 180 standard liters per minute से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर इससे ज़्यादा होता है लीकेज तो चांसेस ऑफ बर्स्ट हमारा बनता है। अगर इसके नीचे नीचे रहता है तो हमारे चांसेस ऑफ बर्स्ट नहीं बनेगा। Hydrogen concentration in the passenger car compartment should not increase by four percent. Compartment के अंदर चीज़ें नहीं आनी चाहिए। अगर कंपार्टमेंट के अंदर हाइड्रोजन आता है सफोकेशन होने के चांसेस भी हैं, और आपके साथ साथ जो है अगर कोई भी हीटेड कॉन्टैक्ट वहाँ पे होता है तो आग लगने के भी चांसेस हैं। The storage container must be protected to the vehicle at one attachment point to as a minimum to prevent the container from moving. Container move नहीं करना चाहिए आपका व्हीकल के अंदर। ये जो है हमारी व्हीकल की रिक्वायरमेंट्स हैं, इस तरीके से जो है मर्सिडीज ने इन सब चीज़ों को टैकल किया है। Burst test, drop test, surface damage at an जो है हमारा बेसिक लेवल, कमेंट लेवल पे ही जो है बेसिकली हमारे सारी चीज़ें टेस्ट, टेस्ट हो जानी चाहिए ताकि हम जब इसको व्हीकल में लगाएँ तो सेफ्टी नॉर्म, सेफ्टी जो है हमें बहुत अच्छी मिले। अब जो हम बात कर रहे थे सेफ्टी कॉन्सेप्ट के बारे में, क्रैश टेस्ट चार्ट के बारे में, तो यहाँ पे जो है जो हम बात कर रहे थे सेंटर लाइन के बारे में, तो ये व्हीकल का जो है बेसिकली हम सेंटर लाइन अगर मैं डिवाइड करता हूँ तो हाइड्रोजन टैंक्स जो है वो आपके जो रियर है, दो तरीके की प्लेसमेंट है। एक तो जो है यहाँ पे हमारा साइड बाउट बाउंड्री से जो है नियरेस्ट होना चाहिए और सेंटर लाइन के पास होना चाहिए। तो एक डायरेक्शन हमारा ये बनता है, डायरेक्शन नंबर वन, और एक जो हमने बात करी थी कि हमारा सिस्टम जो है आगे से ज़्यादा दूर नहीं होना चाहिए, पीछे से ज़्यादा दूर नहीं चाहिए, और व्हीकल सेंटर लाइन के पास होना चाहिए। तो एक जो है हमारा ये रियर सीट के पास बनता है। इस तरीके से जो है हमारे दो हाइड्रोजन टैंक की प्लेसमेंट जो है मैंने आपको समझाई, एक सेंटर लाइन के बहुत पास, एक रियर से भी ज़्यादा दूर नहीं, सेंटर लाइन से ज़्यादा दूर नहीं, और व्हीकल के फ्रंट एंड से जो हमारा इंजन है, FCV का सिस्टम है, उससे भी ज़्यादा दूर नहीं। तो यहाँ पे जो हमने फ्रंटल टेस्ट किए हैं, साइड टेस्ट किए हैं, रूफ टेस्ट किए हैं, रियर से भी एक्सीडेंट करके देखा है। तो ये जो है हमारे साइड पोल इम्पैक्ट्स भी इसके अंदर किए गए हैं। तो सारी चीज़ों को टेस्ट किया गया है इसके अंदर। उसके बाद जो है मर्सिडीज़ को सबसे safest vehicle in fuel cells का भी जो है खिताब मिला है और उस चीज़ को वो मेंटेन कर रहे हैं। और इन सब चीज़ों को देखते हुए जो है ये कहा सकता है कि मर्सिडीज़ का जो सेफ्टी सिस्टम है specially for fuel cell vehicle is an standard unit, और इसको जो है सारी ऑटोमोटिव इंडस्ट्री हो सकता है आने वाले सालों में फॉलो करें। तो crash registered accident when tank valves and hydrogen valves are closed within few milliseconds, which reduces pressure from 700 bars to 10 to 12 bars. जैसा मैंने आपको बताया कि क्रैश सेंसर्स जो हैं इसके अंदर लगे हुए हैं। हमारे एयर बैग्स के अंदर भी क्रैश सेंसर्स होते हैं, जब वो टकराती है तो एयर बैग्स कब ओपन करने, डिफ्लेट करने, वो भी हमें पता चलता है। तो क्रैश सेंसर जो है रजिस्टर करेगा कि टैंक वहाँ पे जो है हमारा एक्सीडेंट हुआ है, और टैंक्स के वेल्व्स जो हैं और हाइड्रोजन के जो वेल्व्स हैं वो जो है क्लोज हो जाएंगे विद इन अ मिली फ्यू सेकेंड्स। तो वहाँ पे जो है 700 बार का जो प्रेशर है जो जा रहा है, जो ट्रैवल कर रहा है लाइन के अंदर, उसको जो है हम 10 से 12 बार कर देंगे ताकि कोई एडवर्स इफेक्ट ना पड़े। At an inlet of fuel cell stack, pressure regulation valve reduce the pressure in fuel stack on the hydrogen side from to 1 to 3 bar.
तो जो प्रेशर रेगुलेटिंग वाल्व्स लगी हुई हैं तो वहाँ पे जो है वो रिडक्शन हमें देखने को मिलेगा। और फ्यूल स्टैक जहाँ पे हमारा बेसिकली केमिकल रिएक्शन हो रहा है, उस साइड पे जो है हमारा वन टू थ्री बार का ही जो है सिर्फ प्रेशर बच के रह जाएगा। Mercedes claim no gas leak from the fuel tank in crash test. ठीक है, क्रैश टेस्ट के अंदर मर्सिडीज क्लेम कर रहा है इन सब चीज़ों को कि वहाँ पे जो है no gas leak from the fuel tank in crash test. Two main uh, crash tests that Mercedes concluded the safety is under ride of the truck semi-trailer to assess the crash behavior of the fuel cell in the engine compartment and side pole impact at high speed, specific alignment of the gas tank. जिस तरीके से हमने अलाइनमेंट की बात करी इससे पहले वाली वीडियोस में, अगर आपको समझ नहीं आया तो वापस जाके आप देख सकते हैं कि कहाँ पे प्लेसमेंट किया मर्सिडीज ने। उसके बाद जो है एक अंडर राइड जिसकी मैं बात कर रहा था कि अगर ये आपका कोई हैवी ट्रक है उसके आप नीचे ट्रैवल करते हैं तो कहाँ इंपैक्ट पड़ेगा, क्या इसके वो रहेंगे, उन सब चीज़ों के बारे में भी जो है यहाँ पे मर्सिडीज ने इन दोनों टेस्ट को भी जो है कंक्लूड किया है अपने fuel cell vehicle के अंदर। तो अंडर राइड ट्रक की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो है ये हमारा ट्रेलर है। इस ट्रेलर को जो अगर हम गाड़ी से इम्पैक्ट करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा हाइड्रोजन टैंक है। जब इम्पैक्ट करेंगे तो यहाँ पे जो है रेडिएटर्स के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा और यहाँ से जो है शट ऑफ वॉल्व काम करना शुरू, क्रैश रजिस्टर करेगा, वहाँ से जो है लाइन क्लोज हो जाएगी, रेडिएटर पे इम्पैक्ट पड़ेगा। उसके बाद जो अगर देखा गया था जो इनकी एनालिसिस थी वो ये थी कि यहाँ पे जो है जो इम्पैक्ट पड़ रहा है वो रेडिएटर को बेंड कर रहा है, लेकिन इसके आगे जो है फोर्स डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो पा रहा है क्योंकि यहाँ पे जो है ये फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन जो है बहुत अच्छा है। साथ ही साथ जो है हाइड्रोजन टैंक की जो ये वेल्व्स हैं इनको भी जो है यहाँ पे डिस्कनेक्ट कर दिया गया। तो इससे ये हुआ कि जो प्रेशर हमारे फ्यूल सेल स्टैक्स के ऊपर पड़ रहा था उसको भी जो है हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। सिर्फ हमारा जो डैमेज हुआ वो हमारे फ्रंट रेडिएटर को हुआ, व्हीकल की बॉडी को हुआ, ना ही हमारा डैमेज हमारे फ्यूल सेल तक पहुंचा ताकि स्पार्क हो सके या फिर कोई ऐसा बर्स्टिंग सिचुएशन क्रिएट हो, ना ही फोर्स जो है हमारा हाइड्रोजन टैंक तक आया ताकि वहां पे भी जो है हमें कोई ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिले। तो अंडर ट्रक राइडिंग के अंदर भी जो है हमारा मर्सिडीज का जो सिस्टम है वो बहुत इफेक्टिव है और बहुत अच्छे से काम कर रहा था। उसके बाद साइड पोल इम्पैक्ट के अंदर जो है यहाँ पे जो हमारा बस थोड़ा सा जो इशू आया क्योंकि साइड पोल इम्पैक्ट के अंदर जो है जो गैस लीकेज के जो टाइम था वो, या प्रेशर में अगर बात करूँ तो मैक्स ऑपरेटिंग प्रेशर जो है वो 2.2 टाइम्स था। तो वहाँ पे जो है उस चीज़ के ऊपर बस हमें थोड़ा मर्सिडीज को थोड़ा वर्क करना है। तो mounting frame which supported the hydrogen tank were design to protect the in particular the valves and fitting location in the area in event of collision. After the burst of hydrogen tank was uh, was conducted, uh, this result shows that the burst pressure is still above 2.25 max time the operating pressure. तो बर्स्ट प्रेशर जो है वो थोड़ा बहुत ज़्यादा था, 2.25 टाइम्स जो है वो मैक्स था। तो वहाँ पे जो है थोड़ा बहुत बस वर्क करने की ज़रूरत है मर्सिडीज को कि साइड पोल इम्पैक्ट टेस्ट के अंदर जो है थोड़ा इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है ताकि यहाँ पे जो है हमारा साइड पोल इम्पैक्ट अगर होता है तो हम अपने व्हीकल को जो है अच्छे से या फिर अच्छे तरीके से जो है हम उसको यूटिलाइज कर पाएँ और वहाँ पे भी जो है हम थोड़ी एक्स्ट्रा सेफ्टी प्रोवाइड कर पाएँ।
उसके बाद रिजल्ट्स क्या आता है, the impact energy mainly results on the radiator and fuel stack. जैसा मैंने आपको बताया फर्स्ट के अंदर कि वहाँ पे जो है सिर्फ और सिर्फ रेडिएटर के ऊपर प्रेशर पड़ा और उसके बाद जो है हमारा फ्यूल स्टैक के ऊपर थोड़ा बहुत, क्योंकि रेडिएटर जब बेंड हुआ तो उसका हल्का फुल्का प्रेशर आया, लेकिन कोई मेजर इफेक्ट नहीं हमें देखने को मिला फ्यूल सेल स्टैक्स के ऊपर। No hydrogen leak occur in and HV system was completely isolated. कोई भी जो है हाइड्रोजन लीक नहीं हुआ, बस बर्स्टिंग सिचुएशन के अंदर जो है हमारा 2.25 टाइम मैक्स का जो हमें रिजल्ट देखने को मिला वो देखने को मिला साइड पोल टेस्ट के अंदर। उसके अलावा जो है हमारे इसके अंदर कोई भी ऐसी चीज़ें नहीं देखने को मिली जिससे हमें पता चले कि मर्सिडीज़ की fuel cell vehicle जो है वो अनसेफ व्हीकल है या फिर गैस कहीं से उसके अंदर लीक हो रही है। तो आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा कि fuel cell vehicles के अंदर सेफ्टी मर्सिडीज़ किस तरीके से मेंटेन कर रहा है और क्या उनको एडवांटेजेस मिल रहे हैं इन सब चीज़ों के बारे में। हो सकता है आने वाले सालों में जो है मर्सिडीज़ अपनी जितनी भी व्हीकल्स हैं उनके अंदर जो है ये एक ऐसा बिल्ट इन सिस्टम क्रिएट कर दे ताकि वो उसके अंदर ही जो है हाइड्रोजन सिस्टम को डाले और अपनी सेम व्हीकल को जो वो IC engine के अंदर बना रहे हैं उसको जो है वो एक fuel cell vehicle के अंदर कन्वर्ट कर दें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को, क्योंकि यहाँ पे जो है हम ऐसी ही इंटरेस्टिंग और छोटी इंपॉर्टेंट वीडियोस जो है बनाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी समझ सकें कि किस तरीके से जो है मर्सिडीज़ का fuel cell vehicle जो है वो काम करता है और किस तरीके से उसकी सेफ्टी मेजर्स देखे गए हैं मर्सिडीज़ के अंदर। आशा करते हैं आपको ये वीडियो ज़रूर समझ में आई होगी और इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।